Dear students, today we will discuss about the water quality assessment. तो वाटर क्या है, कितना परसेंटेज वाटर हमारी धरती पर है, कितना वो पीने योग्य है, कितना फ्रेश है, और कैसे कौन-कौन से water quality parameters हैं जिनको डिटेक्ट करना जरूरी है जिससे कि हमें अपनी वाटर की क्वालिटी का पता चल पाए। तो इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि what is water percentage in the earth that is fresh and can be usable directly by the human beings and living organisms, and what are the parameters that, uh, assess the water quality for drinking as well as for irrigation purpose. तो पानी एक ऐसा, अ, अ, जो यौगिक है, एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो कि इस धरती पर जीने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अगर हम हाइड्रोस्फीयर को देखें तो हाइड्रोस्फीयर को अगर आप देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि पूरे हाइड्रोस्फीयर जहां पर हमें पानी मिलता है वो, अ, पानी को हमने तीन भागों में डिवाइड किया गया है, है। एक है ओशियन, आप देख रहे हैं ब्लू कलर से, जो कि 97% जो, जो पार्ट है वो है वाटर का। 97% जो पार्ट है वो है ओशियन का। और जो 2% वाटर है आप देख रहे हैं, ये देखिए, वो है ग्लेशियर्स की फॉर्म में, जो कि हमें अवेलेबल नहीं रहता। और केवल 1% जो पानी है टोटल हाइड्रोस्फीयर में वो जो है फ्रेश वाटर है। तो अगर हम 100 मान के चल रहे हैं पानी, तो हम देखेंगे 97% बिल्कुल यूजेबल नहीं है, क्योंकि वो सॉल्ट, अ, युक्त वाटर है। और 2% जो पानी है वो ग्लेशियर्स में है, वो भी यूजेबल नहीं है। जो यूजेबल जो वाटर का परसेंटेज है वो है 1%, जो कि हाइड्रोस्फीयर में अवेलेबल फॉर्म में है और इसको हम यूज कर सकते हैं। अब अगर हम पानी को देखें तो पानी देखिए किस किस फॉर्म में हो सकता है। सरफेस वाटर की फॉर्म में। सरफेस वाटर की फॉर्म में मतलब ओशियंस में, रिवर्स में, पॉन्ड्स में, लेक्स, सी, स्प्रिंग्स, ये सब जो वाटर के टाइप्स है वो सरफेस वाटर है। और ग्राउंड वाटर दूसरे तरीके का जो हम देखेंगे, जो वाटर है वो क्या-क्या हो सकता है, उसकी जो, जो सोर्सेस हैं वो हो सकते हैं hand pumps, wells, tube wells. तो ये जो सोर्सेस हैं वो ग्राउंड वाटर के हैं। तो अभी यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं, जो ग्राउंड वाटर है जनरली उसको क्या करते हैं, जो पॉपुलेशन होती है, जो आसपास की पॉपुलेशन होती है, वो डायरेक्ट कंज्यूम करती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जैसे हैंड पंप है, वेल्स हैं, ट्यूब वेल्स हैं, तो इनको डायरेक्ट कंजम्पशन करते हैं विदाउट एनी ट्रीटमेंट। जैसे आप देख रहे हैं कि ट्यूबवेल का पानी इरिगेशन के काम आता है और जो वेल्स का पानी है, हैंड पंप्स का पानी है, जो कि ग्राउंड वाटर कहलाता है, वो आप देखेंगे डायरेक्ट कंजम्पशन उसका करते हैं जो आसपास की पॉपुलेशन होती है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम ग्राउंड वाटर क्वालिटी को क्या करें, एसेस करते रहें, जिससे कि हमें पता लग जाए कि कैसा जो वाटर की क्वालिटी है, क्या वो पीने योग्य है या नहीं है, या वो ट्रीटमेंट के बाद पीने योग्य है। अब अगर हम फ्रेश वाटर को देखेंगे तो उसका भी हम डिवीजन देखेंगे कि इस फ्रेश वाटर को कैसे कैसे कंज्यूम कर सकते हैं। तो आप देखेंगे एक मेजर पोर्शन जो है वो 69 परसेंट जो पोर्शन है वो है एग्रीकल्चर में। तो एग्रीकल्चर में कंजम्पशन होता है फ्रेश वाटर का, जो वन परसेंट था उसका भी 69 परसेंट एग्रीकल्चर में है। 23 परसेंट आप देखेंगे इंडस्ट्रीज में यूज होता है और 8 परसेंट अगर आप देखेंगे तो वो डोमेस्टिक पर्पजेज में यूज किया जाता है। तो वो जो एक परसेंट पानी है वो एक परसेंट पानी का भी मैक्सिमम परसेंटेज एग्रीकल्चर में गया और एट परसेंट कहाँ गया, जो डोमेस्टिक पर्पज है हमारे, जैसे हम पानी पीते हैं, कपड़े धोते हैं और हम देखिए खाना बनाते हैं, तो इसमें हमारा जो परसेंटेज यूज होता है वो एट परसेंट वाटर यूज होता है। तो अब हम ये देखते हैं कि what is the necessity to assess the water quality. Water quality को एसेस करने का क्या जरूरत पड़ी। तो अगर हम देखेंगे कि मैंने आपसे कहा कि जो वाटर है it is one of the most essential elements that human body is made up of. तो जो ह्यूमन बॉडी है वो इवन जो है वो कितना पानी से बनी रहती है और ये जो है वो हर तरीके की फॉर्म्स के जीने के लिए बहुत जरूरी है। लेकिन क्या हुआ समय के साथ rapid economic development and unstable growth of population. अब क्या हुआ, धीरे धीरे समय के साथ क्या हुआ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट आया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ और जो ग्रोथ है वो पॉपुलेशन की बढ़ी। तो क्या हुआ, पानी के सोर्सेज तो लिमिटेड थे लेकिन जरूरत बढ़ गई, ठीक है। तो क्या हुआ कि वाटर के रिसोर्सेज की क्राइसिस हो रही। उसके अलावा आप देखेंगे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है और उसकी वजह से आप देखेंगे जो पानी का जो जो Chemical कंपोजिशन होना चाहिए था वो क्या हो गया, डेविएट हो गया। और ये जो ग्राउंड वाटर सोर्सेस हैं इनको लोग पानी पीने के लिए और इरिगेशन पर्पज के लिए यूज करते हैं और इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है। अब जो नेचुरल Chemical कंपोजिशन होना चाहिए था पानी का, वो क्या होता है, वो आ, किस पर डिपेंड करता है कि कितने अंदर ग्राउंड वाटर है और जो किस पैसेज से ग्राउंड वाटर जो है वो पास हो रहा है, उस पर उसकी क्वालिटी डिपेंड करती है। ओके, और अगर हम देखेंगे कि कुछ नेचुरल एक्टिविटीज हैं जैसे कि रॉक्स का weathering, anthropogenic activities like industrial जो सीवेज एंड स्लज है, आप देख रहे हैं कितना कूड़ा करकट जो है वो डायरेक्ट नदियों में मिल रहा है, या फिर आप देख रहे हैं कि washing of cars, oil drops जा रहे हैं, या फिर आप देख रहे हैं जो सीवेज है जो इंडस्ट्रीज से आता है, इसके अलावा जो सीवेज डोमेस्टिक होता है वो कई बार डायरेक्ट वाटर में डाल दिया जाता है, वाटर के जो रिसोर्सेस है, और वो धीरे धीरे ग्राउंड वाटर में सीप होते हैं और जो ग्राउंड वाटर है वो भी क्या हो जाता है, पॉल्यूट हो जाता है समय के साथ। इसलिए therefore ground water quality assessment is a necessary tool to avoid adverse effects on the growth of plant and optimize agricultural production as well as human development. तो इसलिए जरूरी है कि हम समय समय पर ग्राउंड वाटर क्वालिटी को एसेस करते रहे। इवन सरफेस वाटर क्वालिटी को भी एसेस किया जाना चाहिए। पर जनरली क्या होता है कि जब भी हमें नदियों से या पॉन्ड से अगर हमें पानी सप्लाई किया जाता है तो वो ट्रीटमेंट के बाद किया जाता है। तो ग्राउंड वाटर एक ऐसा सोर्स है जो कि ट्रीटमेंट जिसका नहीं किया जाता है और उसको बिना ट्रीटमेंट के ही लोग कंज्यूम करते हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि ग्राउंड वाटर की क्वालिटी को एसेस किया जाए समय समय पर। अब हम ये देखेंगे कि ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो कि नेचुरल, जो कि पानी के Chemical कंपोजिशन को क्या करते हैं, चेंज करते हैं। तो इसमें सबसे पहला अगर हम देखेंगे तो वो है क्लाइमेट, देन जियोलॉजी, जो उस एरिया की जो रॉक्स और सॉइल फॉर्मेशन है उस पर डिपेंड करेगा, उसके डिसोल्यूशन पर डिपेंड करेगा कि पानी की क्वालिटी कैसी है। फिर आप देखेंगे उस जो जहाँ पर ग्राउंड वाटर है वहां पर माइक्रोबायल ग्रोथ कैसी है, या क्या वहां पर कोई फॉरेस्ट फायर है, water shed properties in itself जो है वो अफेक्ट करती हैं जो वाटर का Chemical कंपोजिशन होता है उसे। एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज अगर हम देखेंगे तो दो तरीके की होती है, कोई थी पॉइंट सोर्सेज जो कि अफेक्ट करते हैं उसके कंपोजिशन को, और एक होते हैं non point sources. Point sources भी जिनका हमें पता चल जाता है कि सोर्स क्या है स्पेसिफिकली, जैसे वेस्ट वाटर डिस्चार्ज है जो इंडस्ट्रीज से, या फिर आप देखेंगे डोमेस्टिक एरिया से आता है, हैजार्डस वेस्ट है, स्पाइल्स है। नॉन पॉइंट रिसोर्सेज का पता नहीं चल पाता कि कहाँ कहाँ से आ रहा है। तो वो क्या होता है, देखिए अर्बन रन ऑफ है, लैंड फील्ड्स हैं, एग्रीकल्चरल रन ऑफ है, लाइफ स्टॉक है, इरोजन है, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज। तो ये डिफरेंट एक्टिविटीज हैं जो कि अफेक्ट करती हैं किसको, जो वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स हैं उन्हें। अब अगर हम देखेंगे कि वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स भी सेट किए गए हैं, जो पीने योग्य है या जो इरिगेशन के पर्पज के लिए है, उसके लिए कुछ वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड हैं जो कि डिफरेंट जो कुछ हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने तय किया है कि इस पर्टिकुलर लेवल तक जो पैरामीटर्स हैं वो अलाउड हैं, मतलब यहाँ तक ये हो सकते हैं, इनका कंसंट्रेशन यहाँ तक हो सकता है, लेकिन एक पर्टिकुलर लेवल के बाद ये क्या होंगे, डेंजरस होंगे, हेजार्डस हो जाएंगे। तो एक लिमिट होगी, परमिसिबल लिमिट, उस लिमिट तक वो जो Chemical parameters हैं या Physical parameters हैं वो अलाउड होंगे और एक लिमिट के बाद वो अलाउड नहीं होंगे और वो जो पानी है वो ना तो पीने योग्य रहेगा, ना ही इरिगेशन पर्पज के लिए यूज़ कर पाएँगे। तो ऐसे स्टैंडर्ड कौन कौन से हैं? देखिए आफा है, American Public Health Association, W H O World Health Organization, I C M R Indian Council for Medical Research, B I S Bureau of Indian Standard. ये कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो समय समय पर क्या देते हैं, जो standard value of different parameters देते रहते हैं, जिसके अकॉर्डिंग हमारा जो water quality है that should be maintained. If the chemical और physical parameters go beyond that limit then the water becomes polluted. So यहाँ पर मैंने एक जो टेबल दी है वो बी I S 2012 के अकॉर्डिंग ड्रिंकिंग वाटर स्टैंडर्ड्स दिए हुए हैं और आप देख सकते हैं कि एक जो कॉलम है, सेकंड कॉलम, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ हमने ऐसा एक्सेप्टेबल और परमिसिबल लिमिट दी है जो कि एक्सेप्टेबल है और मैक्सिमम अलाउेबल लिमिट है, यानी इसके बाद अगर वो कंसंट्रेशन होगी तो क्या होगा, फिर वो पीने योग्य नहीं रहेगा। तो ड्रिंकिंग वाटर स्टैंडर्ड्स हैं, these are different parameters और यही स्टैंडर्ड्स अलग-अलग होते हैं हर ऑर्गेनाइजेशन की। तो यहाँ पर हमने जो दिखाए हैं वो है इंडियन स्टैंडर्ड्स। ओके, फिर हम देखेंगे कि water quality assessment parameters actually तीन मेन पैरामीटर्स होते हैं जिन्हें हमें एसेस करना चाहिए, वो है Biological, Physical and Chemical. तो आप देखेंगे जो Biological जो पैरामीटर्स है उसमें क्या आएँगे, number and types of bacteria and viruses. तो ये हमें देखने चाहिए कि Biological जो पैरामीटर्स हैं वो ऑप्टिमम है या नहीं है या कितने लेवल तक वो है। Physical parameters में हम देखते हैं colour, odour, turbidity, temperature, total suspended solids and total dissolved solids. और Chemical parameters में हम देखते हैं pH, electrical conductivity, salinity, hardness, biological oxygen demand, dissolved oxygen, chemical oxygen demand, cations, anions and different metals. जब भी हम water quality को देखें तो हम इन पैरामीटर्स को ध्यान में रखें और इनमें से जो भी पैरामीटर्स परमिसिबल लिमिट में या आ, जो अब आप अलाउबल लिमिट है वहाँ तक आ गए तो पानी ठीक है, लेकिन अगर उससे ऊपर आएँगे तो पानी ठीक नहीं है। ठीक है, और अगर हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे मेजर कैटायंस हैं जनरली जिन्हें देखा जाता है, वो है calcium, magnesium, sodium, potassium. Major anions अगर हम देखेंगे जनरली जो स्टडी किए जाते हैं वो है carbonate, bicarbonate, fluoride, chloride, nitrate, sulphate. And minor trace elements जो देख सकते हैं वो है iron, manganese, zinc, lead, cadmium and और भी बहुत हैं, आर्सेनिक है और कुछ radioactive materials like uranium. Water quality को बहुत सारे मेटल्स अफेक्ट कर सकते हैं तो उनकी हम स्टडी कर सकते हैं। अगर हम देखें जो Physical parameters है उसमें टर्बिडिटी अगर हम देखें तो हम ये देखेंगे कि अगर एक पानी कलरलेस है और एक टर्बिड है तो ये जो टर्बिड है ये पीने योग्य नहीं है, क्योंकि इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ पॉल्यूटेड पॉल्यूटेंट्स हैं और इसकी भी यूनिट है कि नेफ्लोमेट्रिक टर्बिडिटी यूनिट है जो कि चार से कम होनी चाहिए, तभी पानी क्या होगा, पीने योग्य होगा। अगर हम कलर देखें तो अगर किसी भी पानी का कलर नहीं है, कलरलेस है, तो वो क्या है, हम कह सकते हैं कि वो pure water in terms of physical parameters. और इसकी जो एक्सेप्टेबल वैल्यू है वो 15 ट्रू कलर यूनिट्स है, यानी अगर 15 ट्रू कलर यूनिट से कम अगर ये वैल्यू है कलर की टीसीयू में तो वो एक्सेप्टेबल है in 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 the on the basis of physical parameter. अगर हम टेस्ट देखेंगे तो हम जानते हैं कि टेस्ट और ऑर्डर जो होता है किसी भी पानी का वो किसी वजह से होता है, किसी पॉल्यूशन की वजह से। तो इंडिकेट है कि इसमें पॉल्यूशन है, तो it should be tasteless and odourless. अगर हम टेम्परेचर देखेंगे तो वो जनरली इसकी कोई गाइडलाइन वैल्यू नहीं है, बट हाई टेम्परेचर पर क्या होता है, कोरोजन प्रॉब्लम होती है, तो वहाँ पर डिजोल्व होके आ सकते हैं कुछ metals. Dissolved oxygen level decreases as water temperature increases, तो डिजोल्व ऑक्सीजन को भी अफेक्ट करता है टेम्परेचर। केमिकल रिएक्शंस के रेट को बढ़ा देता है अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, और एक्वेटिक स्पीसीज के सर्वाइवल को भी अफेक्ट करता है, क्योंकि एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होगा जहाँ पर जो स्पीसीज होंगी वो क्या करेंगी, सर्वाइव करेगा। और ये जो है मेटाबॉलिज्म, ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन को अफेक्ट करेगा जो भी एक्वेटिक स्पीसीज होंगी। इसलिए पानी का जो टेम्परेचर है that should also be optimum. अगर हम Chemical प्रॉपर्टीज की बात करें तो वाटर पीएच अगर हम देखें तो वाटर पीएच अगर 11 से अधिक है तो it can cause eye irritation, causes skin disorders, and when pH is low it causes redness of eyes and damage to epithelium and corrosion. तो मीन्स कि जो वाटर का पीएच है ये भी ना तो बहुत अधिक होना है ना बहुत कम होता है। जनरली ये 6.5 से 8.5 तक एक्सेप्टेबल है for drinking purpose and irrigation purpose. Electrical conductivity अगर हम देखेंगे तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो है वो किसी भी पानी की इसलिए होती है क्योंकि उसमें डिसॉल्व आयन कितने हैं। तो जो जनरली जो सल्फेट आयंस हो सकते हैं, कोई पॉजिटिव आयंस हो सकते हैं, उनकी वजह से क्या होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। तो प्योर डिस्टिल्ड वाटर की जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है पॉइंट जीरो फाइव होती है, सी वाटर की फिफ्टी मिली साइमन पर सेंटीमीटर होती है, ड्रिंकिंग वाटर की 200 से 800 होनी चाहिए, रेट रेन वाटर और स्नो की क्या होती है 2 से 100 माइक्रो साइमन पर सेंटीमीटर। तो ये एक बहुत स्पेशल एक पैरामीटर है जो कि इतना होना है, मतलब उसमें डिसॉल्व आयंस होने चाहिए एक रेंज तक किसी भी पानी में, ताकि वो पीने योग्य हो। इसीलिए हम क्या करते हैं, जो डिस्टिल्ड वाटर है या जो आपने देखा होगा जो रेन वाटर है उसको डिस्टिल्ड वाटर की तरह यूज करते हैं और उसको हम पीने के लिए नहीं यूज करते हैं। इवन आपने देखा हो कि जो डिस्टिल्ड वाटर है और जो रेन वाटर है उसको हम बैटरीज में पानी डालने के लिए यूज़ करते हैं, मतलब वो पीने योग्य नहीं है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत कम है और उसमें डिजॉल्व आयन बहुत कम है। इसलिए एक ड्रिंकिंग वाटर की भी एक ऑप्टिमम रेंज होगी, यानी कुछ डिजॉल्व आयन्स उसमें होने चाहिए। अगर हम टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि जो टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स हैं they can cause cancer, क्योंकि सस्पेंडेड जो सॉलिड्स हैं वो तो हमें दिख जाएँगे, हम छान कर उनको अलग कर सकते हैं, जैसे पेपर के टुकड़े या कोई घास है या कोई हमें कूड़ा उसमें दिखाई दे रहा है तो उसको तो हम छान सकते हैं, that is total suspended solid. लेकिन अगर डिजॉल्व सॉलिड है तो डिजॉल्व सॉलिड का मतलब है कि वो कैंसर कॉज कर सकता है, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस जनरेट कर सकता है और जनरली इसकी वैल्यू 600 ppm से कम होनी चाहिए, तब वो पानी पीने योग्य होगा। अब अगर हम मेजर कैटाइंस की बात करें तो कैल्शियम की बात करें, if concentration of calcium is higher तो क्या होगा, इसका मतलब है कि कहीं पर लाइम स्टोन वाला एरिया आसपास पे मौजूद है और हाई कंसंट्रेशन अगर होगी तो वो हार्डनेस कॉज करेगी, तो जिससे कि क्या होगा कि रिकेट्स और इसकी जो लो कंसंट्रेशन है वो रिकेट्स कॉज कर सकती है, इम्परफेक्ट टीथ, नर्वस सिस्टम में दिक्कत हो सकती है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज हो सकती है और जनरली जो पानी में इसका कंसंट्रेशन है 100 से 300 ppm जो ऑप्टिमम है वो होना चाहिए और इससे ती थ्री हंड्रेड से ऊपर जो है वो सही नहीं है, 100 से नीचे वो सही नहीं है। अगर हम मैग्नीशियम को देखेंगे तो हायर अमाउंट जो है वो हार्ट बीट को एसिमेट्रिकल करता है, लो ब्लड प्रेशर करता है, अनसर्टेनिटी प्रॉब्लम, स्लो इनहेलेशन और कंसियसनेस एंड कैजुअलिटी हो सकती है मैग्नीशियम की कमी से या हायर कंसंट्रेशन से। अगर हम मेजर कैटायन सोडियम देखें तो लगभग 200 ppm तक ये कंसंट्रेशन हो सकता है। पोटेशियम को अगर हम देखें तो ये बहुत सारी प्रोसेसेस में यूज होता है, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्पफुल है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म करता है, दोनों ही जो ऑस्मोटिक प्रेशर है उसको रेगुलेट करते हैं, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करते हैं, नर्वस सिस्टम को बहुत अफेक्ट करते हैं और जो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए सोडियम एंड पोटेशियम की जो कंसंट्रेशन है it should be क्या होनी चाहिए, मेंटेन्ड होनी चाहिए। ओके, मेजर एनायंस अगर हम देखें बाइकार्बोनेट एंड कार्बोनेट, तो बाइकार्बोनेट को अगर देखें हम तो जनरली इसकी जो कंसंट्रेशन रेंज है वो 100 से 800 ppm होनी चाहिए। अगर हम क्लोराइड को देखें तो हाई कंसंट्रेशन ऑफ क्लोराइड की वजह से हार्ट एंड किडनी डिजीजेस होती हैं और इसकी जो ऑप्टिमम रेंज है वो 200 से 600 ppm पानी में होनी चाहिए। सल्फेट को अगर हम देखेंगे तो टॉक्सिक होता है लीवर के लिए और डाइजेस्टिव फंक्शंस में ये दिक्कत करता है, इसलिए ये जो एनायंस है इनकी कंसंट्रेशन भी ऑप्टिमम होनी चाहिए। नेक्स्ट जो एनायन है वो है फ्लोराइड, और फ्लोराइड जो है वो आप देखेंगे अगर स्मॉल कंसंट्रेशन में होगा तो फ्लोरोसिस कॉज करेगा, डेंटल प्रॉब्लम, और एलिवेटेड डोज जो है वो भी डेंटल प्रॉब्लम क्रिएट करेगी और स्केलेटल प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगी। अगर हम नाइट्रेट्स को देखें तो ये हाई अमाउंट में मिथ हीमोग्लोबिनिया करता है, gastric ulcer, birth malformation and hypertension. तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि इनकी कंसंट्रेशन क्या रहनी चाहिए, ऑप्टिमम रहनी चाहिए। इसी तरीके से कुछ ट्रेस एलिमेंट्स की अगर हम बात करें तो आयरन है, आयरन का हाई कंटेंट जो है वो siderosis in the spleen, liver को डैमेज करता है, डायबिटीज कॉज कर सकता है। जिंक अगर हम देखेंगे तो ये जो है वो डिहाइड्रेशन कॉज कर सकता है, हाई कंसंट्रेशन इसका इलेक्ट्रोलाइटिक इम्बैलेंस कर सकता है, स्टमक पेन, वॉमिटिंग, नोजिया। और आपने देखा होगा कि जिंक जो है वो इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, लेकिन एक ऑप्टिमम अमाउंट में, ठीक है। तो अभी हमने देखा था कि कोरोना काल में जिंक बहुत लिया गया, जिंक विटामिन सी, क्योंकि ये इम्यून सिस्टम को क्या करता है, बूस्ट करता है, इसलिए जिंक का ऑप्टिमम अमाउंट जो है वो हमारे जो वाटर है उसमें होना चाहिए। फिर हम कैडमियम देखेंगे तो कैडमियम जो है वो टॉक्सिक मेटल है जनरली, और इसका बहुत लो कंसंट्रेशन भी किडनी को डैमेज करता है, लीवर को डैमेज कर सकता है, कैन कॉज कैंसर। ऐसे ही लेड है, लेड भी जो है अगर आप देखेंगे तो ये भी इस एक तो ब्रेन को अफेक्ट करता है, जो, जो चिल्ड्रन होते हैं, लंग्स, स्प्लिन, हार्ट, और ये जो मेटल्स हैं ये क्या कॉज करते हैं, कैंसर कॉज कर सकते हैं because they accumulate in the body. और कैडमियम को अगर हम देखेंगे तो एक, एक जापान में डिजीज हुई थी, that is itai itai disease, जिसे आउच आउच डिजीज भी कहते हैं, और ये पानी के थ्रू ही गई थी, क्योंकि पानी में जिसमें धान ग्रो किया गया था उसमें कैडमियम का अमाउंट बहुत अधिक था, और उस धान को जब कंज्यूम किया गया तो उससे कैडमियम का डिपोजिशन, जो घुटने थे उनमें डिपोजिशन हुआ, और जो, जो दर्द होता था उसकी वजह से लोग आउच आउच करते थे, और उस डिजीज का नाम रख दिया गया आउच आउच। तो इस तरीके से आप देखेंगे डिफरेंट एलिमेंट्स हैं जो कि प्रॉब्लम भी क्रिएट करते हैं और कुछ एलिमेंट्स जो है वो जरूरी भी हैं। अगर मैं मैग्नीज की बात करूं तो मैग्नीज जो है वो नर्वस सिस्टम को डैमेज करता है, मसल्स को डैमेज कर सकता है, जॉइंट पेन कॉज करता है, सेक्सुअल डिजीजेस कर सकता है, और अगर एक्सेसिव अमाउंट में लॉन्ग टर्म इसको लिया जाए तो न्यूरोलॉजिकल इफेक्ट्स कॉज करता है, और symptoms characterise by Parkinson disease. और इसका कंसंट्रेशन जो ड्रिंकिंग वाटर में होना चाहिए वो लेस देन 0.1 ppm होना चाहिए। अगर मैं क्रोमियम की बात करूं तो जो क्रोमियम ट्राइऑक्साइड है ये हार्मफुल है स्किन के लिए, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम कॉज करता है, और लॉन्ग अपटेक जो है वो सेंसर सिस्टम को क्या करता है, डैमेज करता है, जो मूविंग हमारे जो सिस्टम है, जो सेंसर सिस्टम है उसको डैमेज करता है। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि ये वो पैरामीटर हैं, कुछ पैरामीटर्स मैंने लिए हैं, इसके अलावा और भी मेटल्स देखे जा सकते हैं, जैसे यूरेनियम मैंने आपसे कहा, और इसके अलावा आर्सेनिक है, मरकरी है, ये हो सकते हैं, या फिर जो हमारे जो इलाके हैं जहाँ पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्रीज हैं वहाँ पर हम और दूसरे तरीके के मेटल्स को भी देख सकते हैं। तो ये डिफरेंट पैरामीटर्स जिनको देखना जरूरी है जब हम वाटर क्वालिटी असेसमेंट की बात करते हैं।
तो this is all about the water quality assessment and the parameters which should be assessed time to time for maintaining the quality of the ground water. Ground water की क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए हमें समय समय पर इन क्वालिटी पैरामीटर्स को चेक करते रहना चाहिए और इनको चेक करने के लिए सर्टेन पैरामीटर्स हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि हम Physical parameters चेक कर सकते हैं, हम Chemical parameters चेक कर सकते हैं, हम Biological parameters चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ इन पैरामीटर्स की हेल्प से हम कुछ और भी पैरामीटर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। उन पैरामीटर्स का जिक्र हम नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि इन सारे पैरामीटर्स को कंबाइन करके हम कुछ नए कैलकुलेशंस करके ये देख सकते हैं कि ये पानी पीने योग्य है या नहीं। So this is all about the water quality assessment. Okay, thank you very much.